नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ms ssc notes में। तो दोस्तों हमारी जो सीरीज चल रही थी जिसमें संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया के बारे में हमने पढ़ा दिया है, उसकी आज करेंगे प्रैक्टिस। तो संज्ञा के क्वेश्चंस कैसे आते हैं एग्जाम में, सर्वनाम के कैसे आते हैं, विशेषण कैसे आते हैं, इन तीनों टॉपिक को आज एक ही वीडियो में कवर करेंगे, वो भी बहुत जल्दी। ठीक है, तो बस शुरू करते हैं क्लास। और आप लोग लास्ट में जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो पहला क्वेश्चन आप लोग देखिए स्क्रीन पे दिख रहा है, संज्ञा से क्या कह रहा है कि भाववाचक संज्ञा इनमें से बताना है कि कौन सी है। ठीक है, लड़कापन, लड़कपन, लड़काईपन या लड़काईपन। तो क्या होता है भाई भाववाचक संज्ञा में? तो लड़पन जो होता है, कहते हैं ना अभी तो लड़प्पन है, तो लड़प्पन बना लड़का से लड़प्पन। अगला देखिए, इसमें भाववाचक संज्ञा अगर बताना होगा तो देखो भाववाचक संज्ञा क्या होती है, जिसमें भावनात्मक वाली बातें हो, ठीक है, इमोशनल बातें हो, भावना वाला शब्द ऐसा कुछ झलक के, उसको कहते हैं भाववाचक संज्ञा। इसमें से मनुष्य, गुरु, वीर और शत्रुता, तो मित्रता और शत्रुता क्या हो जाएगी, भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए, अर्थ के विचार से संज्ञा के कितने प्रकार होते हैं? अर्थ के विचार से संज्ञा के कितने प्रकार होते हैं? पांच। कभी कोई पूछ ले व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा कितने प्रकार के, तीन। ठीक है, अगला जातिवाचक संज्ञा इनमें से कौन सी हो जाएगी? लड़का, सेना, श्याम या दुख। इसमें जातिवाचक संज्ञा बताना है, तो लड़का हमारा क्या है बच्चा, जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, सेना और सेना हमारी समूहवाचक, दुख हमारा भाववाचक और श्याम हमारा व्यक्तिवाचक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पांच, कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? मिठाई, चतुराई, लड़ाई या उतराई। तो इनमें से मिठाई जो है, मिठाई क्या है, ये हमारी भाववाचक संज्ञा नहीं है। अगला देखिए बुढ़ापा, बुढ़ापा में कौन सी संज्ञा है? देखिए बुढ़ापा यानी बुढ़ापा, बचपन, जवानी, कोई भी ऐसा होगा तो उसमें हमारी कौन सी संज्ञा होगी भैया, वो हमारी भाववाचक संज्ञा कहलाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, स्त्रीत्व में कौन सी संज्ञा है? स्त्रीत्व, मनुष्यत्व, ठीक है, ये सारी चीजें किसमें आएंगी, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगी। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा है? क्रुद्ध, क्रोध, क्रोधी या क्रोधित। तो इनमें से जो क्रोधी है वह एक जातिवाचक संज्ञा हो गया और इसका भावनात्मक शब्द बनेगा क्रोध। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर नौ, भाववाचक संज्ञा इनमें से कौन सी है? अभी अभी हमने किया, क्या हो जाएगा, शत्रुता। अगला क्वेश्चन, अर्थ के विचार से संज्ञा के भेद, अभी अभी हमने डिस्कस किया था, पांच। अगला क्वेश्चन, कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है? गाय, पहाड़, यमुना या आम। तो यहाँ पर यमुना हो जाएगा हमारा क्या, यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। और नदी अगर बात करेंगे तो नदी हमारी जातिवाचक संज्ञा। अगला क्वेश्चन नंबर बारह, कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? तो इसमें सुंदर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सुंदर हमारा जातिवाचक संज्ञा नहीं है। अगला क्वेश्चन तेरह, भाववाचक संज्ञा बनाना है। लड़कापन, लड़की, लड़कपन, लड़काईपन, अभी भी हमने देखा लड़कपन होता है। अगला देखें जातिवाचक संज्ञा कौन सा हो जाएगा? लड़का, सीना, श्याम, तो जातिवाचक किसमें? लड़का हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए पंद्रह, ये हमने कर लिया, इसमें मिठाई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सर्वनाम से, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को क्या कहते हैं दोस्तों? तो जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होता है उसी को कहते हैं हम लोग सर्वनाम, यानी सभी का नाम। अगला क्वेश्चन, इनमें से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? चार ऑप्शन दिख रहा है, अगर ज्यादा जल्दी लग रही होगी तो वीडियो को पॉज करके भी आप लोग क्वेश्चन देख सकते हैं। तो इसमें से कौन सा हो जाएगा भाई? तो यहाँ पर देखें, मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, तो तेरे को की जगह तुम्हें होना चाहिए था, ये गलती है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? तो मुझे यानी मेरा, तो जब मैं या मुझे मेरी बात होगी तो वहां पर उत्तम पुरुष हो जाएगा। अगला, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं भैया? सर्वनाम के हमारे छह भेद होते हैं। अगला देखें, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा होता है? तो जहां पर कोई भी चीज निश्चित होती है, जैसे यह, वह क्या है, एकदम निश्चित है, तो ये क्या हो जाएगा? निश्चयवाचक सर्वनाम। इनमें से अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? जो चीज निश्चित नहीं होगी वे अनिश्चयवाचक, जैसे कोई, ठीक है, कोई आया था, कौन आया था अब नहीं पता, कोई आया था, तो कोई क्या है, अनिश्चय हो गया। अगला देखें, यह घोड़ा अच्छा है, घोड़ा हमारा क्या है, एक जातिवाचक संज्ञा, और संज्ञा के पहले कोई अगर सर्वनाम आ जाए तो वहां पर सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। अगला देखेंगे, संबंधवाचक सर्वनाम बताना है, तो जो सो, ठीक है, जो सो, ये क्या होता है, हमारा संबंधवाचक सर्वनाम। अगला, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताएगा उसको कहेंगे विशेषण। अगला क्वेश्चन, जिसने गड्ढा खोदा वही गिरेगा, तो जिसने, उसने, जो, वो, ये हमारा संबंध बताएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मैं यह काम अपने आप ही कर लूंगा, ठीक है, खुद से कर लूंगा, अपने आप कर लूंगा, स्वयं कर लूंगा, ये क्या दिखाता है, निजता दिखाता है, ठीक है। अगला, सर्वनाम किसको कहते हैं? जो संज्ञा के बदले प्रयोग हो उसको कहते हैं सर्वनाम। अगला, सर्वनाम के कितने भेद अभी बताएं, छह। निश्चयवाचक सर्वनाम इनमें से कौन सा है? यह हमारा निश्चय हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पंद्रह, जिसने परिश्रम किया वह ही फल पाया, तो क्या हो जाएगा? जिसने परिश्रम किया उसने ही, वह ही, उन्होंने, जिसने, तो जिसने परिश्रम किया उसने ही फल पाया, ठीक है, तो उसने ही, यहाँ पर सी हो जाएगा। अब आते हैं विशेषण को देखते हैं दोस्तों, जल्दी जल्दी देखेंगे, एकदम फटाक से आंसर करना है, ठीक है। हम लोग यहाँ पर रिवीजन वाली प्रैक्टिस कर रहे हैं क्योंकि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, इन चारों को मैंने पढ़ा दिया है, वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हाँ, इसमें कितने सही हुए होंगे कमेंट करके जरूर बताइएगा। विशेषण किस प्रकार की विशेषता बताता है भाई? विशेषण संज्ञा की बताता है और सर्वनाम की बताता है। अगला, विशेषण के मुख्यतः कितने भेद होते हैं? तो मुख्य रूप से चार भेद होते हैं। अगला, इनमें से विशेषण कौन सा नहीं है? पथरीला, बर्फीला, नमक या नमकीन। तो नमक हमारी क्या है? एक संज्ञा है। अगला क्वेश्चन, विशेषण इनमें से कौन सा है? शीतलता, बल, नया, बुद्धि। तो इसमें से विशेषण कौन सा है? जल्दी से देखें तो यहाँ पर नया, जैसे यह नया कपड़ा है तो नया हमारा क्या हो जाएगा? विशेषण हो जाएगा। अगला, इनमें से विशेषण बताना है, वही सेम क्वेश्चन नया हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है धार्मिक, तो धार्मिक क्या है? संज्ञा, क्रिया, वह धार्मिक व्यक्ति है, तो व्यक्ति की विशेषता क्या हो गई? तो यहाँ पर गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात, इनमें से कौन सी संज्ञा के भेद हैं या संज्ञा से विशेषण बना है? पहाड़ से बना है पहाड़ी, पेटू से, पेट से बना है पेटी, लोभ से बना है लोभी। तो सभी के सभी क्या है? संज्ञा से विशेषण बने हैं। आठवां देखें, कौन सा विशेष है? हठी, क्षम्य, हृदय और सभ्य। तो देखें, विशेष का मतलब हो गया कि या तो संज्ञा या सर्वनाम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? जैसे हृदय, हृदय क्या है? एक अंग है, ठीक है। अगला देखें क्वेश्चन नंबर नौ, इनमें से विशेषण शब्द चुनना है। नमक, पंकिल, प्राची या ईर्ष्या। तो पंकिल, पंकिल मतलब होता है गंदा, तो पंकिल कपड़ा है ऐसे कह सकते हैं, ठीक है, या कम, कम पंकिल जगह है ऐसा करके, तो पंकिल क्या है? एक विशेषण रूप हो गया, ठीक है। नमक क्या हो जाएगा? नमक हमारा एक संज्ञा है। बासंतिक ये क्या है? देखो एक प्रत्यय जोड़ने से क्या बन जाएगा? ये एक विशेषण रूप ले लेगा। अगला, अनुमान का विशेषण क्या हो जाएगा? अनुमानित, ठीक है, अनुमान का अनुमानित, ऑप्शन नंबर पहला, ग्यारह में आंसर मिलेगा पहले के साथ। अगला बारह, इनमें से एक विशेषण शब्द नहीं है, तो कौन सा इनमें से विशेषण नहीं है दोस्तों? वरदान, वरद, वरदायक, वर्णीय, तो यहाँ पे वरदान नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे तेरह नंबर, इनमें से एक विशेषण शब्द बताना है, लाघव, महत्व, लघुता या महत्व, इनमें से विशेषण कौन सा है? जल्दी से जल्दी से देखें तो यहाँ पर लाघव हो जाएगा आंसर। अगला क्वेश्चन, उस ग्रंथ में 500 पृष्ठ है, 500 या क्या है? संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पर विशेषण है जो कि एक संख्यावाचक विशेषण होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर अगर उसका पूछेगा कि उस ग्रंथ में, तो यहाँ पे ग्रंथ के पहले उस लगाए, इसलिए सार्वनामिक विशेषण। अगर ऑप्शन में सार्वनामिक रहेगा, सार्वनामिक संकेत कीजिएगा, सार्वनामिक कर लीजिएगा, ठीक है। और अगला और आखिरी क्वेश्चन, यह चांदी खूटी सी दिखती है, खूटी सी में किस प्रकार से है, तो खूटी क्या है, एक गुण बता रहा है, ठीक है। खूटी, चांदी कैसी है, खूटी है, ये उसकी क्वालिटी हो गई, गुण हो गया, ठीक है। तो ये पूरे के पूरे 45 क्वेश्चन 10 मिनट के अंदर मैंने खत्म करा दिए, प्रैक्टिस करा दी। आपके कितने सही हुए ये बताएं। 45 क्वेश्चन किया है, कितने सही हुए कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगले टॉपिक पर, यानी अब हम लोग अव्यय पर अगला टॉपिक बनाएंगे। और वीडियो को पसंद करने के लिए धन्यवाद। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सेशन कैसा लगा। थोड़ा सा फास्ट रहा होगा तो मेरा ये 10 मिनट का ये जो प्रोग्राम चल रहा है कि 10 मिनट में आपको टॉपिक कवर करा के देंगे, उसका ही ये भाग है, क्योंकि टॉपिक मैंने पहले पढ़ा रखा है, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों का भी भला करें। और हाँ, हमारी किताब आने वाली है सामान्य हिंदी की बहुत जल्दी, जो कि जुलाई 2023 से आपको मिलना शुरू हो जाएगी। नंबर स्क्रीन पर दिया है, जुलाई 2023 के बाद से आप इस नंबर पर कॉल करके या व्हाट्सएप पर मैसेज करके मंगवा सकते हैं। बाकी मिलते हैं अगली क्लास में। नमस्कार, जय हिंद।